So hi guys, welcome back to my YouTube channel set time bound goal. मेरे पास डेली मैसेजेस आते हैं कि भैया मेरी 80 परसेंटाइल है, 90 परसेंटाइल है, 75 परसेंटाइल है, क्या मेरा गवर्नमेंट किसी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा जिसका प्लेसमेंट अच्छा हो, फीस कम हो। तो गाइज मैं एक बात तुम्हें बताना चाहता हूँ, आजकल के टाइम में ना इंजीनियरिंग कॉलेजेस इतने ज़्यादा हैं कि मतलब अगर तुम्हें एक बढ़िया प्रॉपर नॉलेज हो तो तुम कम परसेंटाइल में भी एक ठीक ठाक कॉलेज पा सकते हो। अब तुम्हें लगेगा संदीप भैया मजाक कर रहे हो यार, नहीं मैं मजाक नहीं कर रहा भाई, हम लोगों ने बहुत कम परसेंटाइल में भी एडमिशन्स कराए हुए हैं, वो भी गवर्नमेंट कॉलेजेस में और कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT जैसे ब्रांचेस में। बट चलो ये तो फ्यूचर में देखेंगे अपन लोग। बट अभी मसला ये है कि अब मैं सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ ऐसे कॉलेजों की जिनकी फीस भी कम है, प्लेसमेंट भी अच्छा है और कट ऑफ भी कम जाता है। और ख़ासकर इन कॉलेजों में कुछ ऐसे कैटेगरी वाल, कैटेगरी है, कुछ ऐसे कोटा होंगे या कुछ ऐसे रिजर्वेशन होंगे जिसे देख के ना अगर तुम उस कैटेगरी के अंदर आते हो तो तुम्हारा दिल खुश हो जाएगा, प्रफुल्लित हो जाएगा, तुम्हें लगेगा हाँ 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 बहुत बढ़िया, यही तो हम ढूंढ रहे थे। तो ऐसे यूनिक चीज़ों को जानने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ set time bound goal को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन को प्रेस करके रखो, हाँ कॉलेज रिगार्डिंग हर एक इंफॉर्मेशन को जरूर देखो, क्योंकि कब कौन सा पत्ता तुम्हारी जिंदगी पलट देगा तुम सोच भी नहीं सकते हो। और ऐसा हुआ है कई बार जब बच्चे ना लास्ट टाइम के काउंसलिंग में लास्ट ईयर के जोसा, सीसैब, एकेटीयू, जैक दिल्ली, जैक चंडीगढ़, आईपीयू, इन सारे काउंसलिंग्स में अपने पैसे लगा के थक गए थे, हार गए थे और अब उन्हें लग रहा था कि अब स्पॉट भी हाथ से जाने वाला है, और उनकी नज, उनकी नज़र पड़ी हमारे चैनल पर और उन्होंने एक वीडियो देखा और कांटेक्ट करा और पता चला कि अगले दिन स्पॉट राउंड में ही उनको एडमिशन मिल गया। सिंपल। तो तुम्हारे लिए भी कौन सा पत्ता कारगर सिद्ध हो जाएगा मुझे भी नहीं पता है ना। तो तुम अपनी रिक्वायरमेंट देखते रहना मेरी वीडियोस को देख के कि कौन सी वीडियो तुम्हारे लिए है। मुझे नहीं पता है कि तुम कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हो, मैं सबके लिए जनरल बना रहा हूं, बट जो तुम्हारे लिए बेस्ट हो उसको फटाक से पकड़ लेना, ठीक है। तो चलो अपन लोग इस सीरीज में, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि एनआईटीज में जाने के लिए मिनिमम आपके पास कितनी परसेंटाइल होनी चाहिए, ट्रिपल IT में जाने के लिए मिनिमम कितनी परसेंटाइल होनी चाहिए, ए के यूपी से है तो A K T U, H B T U, triple M U T में जाने के लिए मिनिमम कितनी परसेंटाइल होनी चाहिए। बाकी और कॉलेजों के बारे में मैं वीडियो लाता रहूंगा और बाकी ये जो सीरीज है यूनिक कॉलेजों की, इसको भी आप देखते रहिए because it's a very important for you, for me and for your younger brothers also. तो चलो शुरू करते हैं कहानी। तो आज आप लोग बात करेंगे jamia मिल्लिया इस्लामिया न्यू दिल्ली के बारे में।
ओके, देखो अगर दिल्ली से इंजीनियरिंग करना है तो कितने ऑप्शंस हैं तुम्हारे पास भैया? एक तो ऑप्शन है डीटीयू, ठीक है, सिंपल बात है, मैं नोएडा वोएडा की बात नहीं कर रहा, है ना। एक तो ऑप्शन है, अ, डीटीयू कह रहा हूँ, जैक दिल्ली, जिसमें सबसे अच्छे कॉलेज होते हैं, डीटीयू, एनएसयूटी, ठीक है, अरे जोसा के अलावा मतलब डीटीयू हो गया, एनएसयूटी हो गया, और, अ, ये आपका इंदिरा गांधी हो गया, मतलब अच्छे खासे कॉलेजेस यहाँ पे आपको पाए जाते हैं। ट्रिपल आईटी दिल्ली हो गया, एक तो ये हो गया कि जैक दिल्ली की काउंसलिंग करा लो। इसके लिए तुम्हें चाहिए भैया हाई स्कोर, हाई स्कोर। और अगर आप दिल्ली से बाहर गए हैं तब तो बहुत हाई स्कोर चाहिए। हाँ, दिल्ली के अंदर है, दिल्ली के रेजिडेंशियल है, तो फिर तो ईजी है आपके लिए। दूसरा ऑप्शन आपके पास आ जाता है, एक तो जोसा वाला ऑप्शन मैं छोड़ रहा हूँ, जोसा में आईआईटी दिल्ली है, ट्रिपल एनआईटी दिल्ली है, है ना, ये सब तो मैं ऑप्शन हटा रहा हूँ। जोसा के बारे में तो सबको पता है, लेकिन दिल्ली से अगर बीटेक करना तो एक तो जैक दिल्ली वाला ऑप्शन हो जाता है, और एक आईपीयू वाला ऑप्शन हो जाता है, और एक ऑप्शन है आपका jamia मिलिया इस्लामिया, जिसमें से सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा आसान और सबसे सस्ता कॉलेज जो है that is Jamia Millia Islamia. Why? Because it's a central university. यह एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी लेवल पर इसका बहुत बढ़िया रैंकिंग है, एनआईआरएफ रैंकिंग। इंजीनियरिंग के लिए भी इसका एनआईआरएफ रैंकिंग बहुत बढ़िया है, ओवरऑल कॉलेज बहुत शानदार है, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत मस्त है, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है। लेकिन यहाँ दिक्कत ये है कि यहाँ पर माइन ये माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, तो माइनॉरिटी लोगों के लिए काफ़ी बहुत बढ़िया यहाँ पे प्रावधान है। क्या कहते हैं प्रावधान, मतलब इनका बढ़िया रिजर्वेशन है, खासकर मुस्लिम लोगों का। माइनॉरिटीज में सब नहीं ले लेना, मुस्लिम को ही रिजर्वेशन देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। तो ये तो रही बात jamia की। तो jamia के बारे में अपन लोग बात कर रहे हैं। देखो आईपीयू में एक ही दो कॉलेज ठीक है, बाकी तो jamia उनसे ज़्यादा बेटर है, मतलब पर्सनली मुझे jamia ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलो अपन लोग jamia के बारे में स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं सब कुछ बता दूंगा कि तुम्हारी कितनी परसेंटाइल होनी चाहिए तुम्हारे कैटेगरी के अकॉर्डिंग कि तुम्हारा jamia में एडमिशन हो जाए। और it's a very important thing, YouTube पे ऐसा किसी ने नहीं बताया है। यहाँ पे कौन से कोर्सेज हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, admission प्रोसेस क्या है, फीस क्या है, कट ऑफ क्या है और प्लेसमेंट क्या है, इसके बारे में आप लोग जानेंगे, ठीक है। एक बात मैं तुम्हें बताऊं, इसमें जो सीट्स हैं कंप्यूटर में 70, इलेक्ट्रॉनिक्स में 70, इलेक्ट्रिकल में 70, मैकेनिकल में 70 और सिविल में भी 70 सीट है। मैं मेरे टाइम में क्या हुआ था कि मैं ना कोटा में था, अब लोग कोटा में प्रिपरेशन जब कर रहे थे, मैं रेजोनेंस से पढ़ा हूँ, तो हम लोग एक बार गए थे फॉर्म फिल करवाने, ठीक है। अब मेरे पास ना 500 रुपये थे बस उधारी के, और मेरे दोस्त के पास भी 500 रुपये थे। अब उसे क्या था ना कि उसे एएमयू का फॉर्म भरना था और मुझे jamia का फॉर्म भरना था, ठीक है। लेकिन जब हम लोग वहां पर मिले तो उसने बोला यार एएमयू भर लेते हैं, एग्जाम देने साथ चलेंगे, jamia का तो काउंसलिंग जेईई मेन के थ्रू होता है, तब करा लियो। मैंने बोला अच्छा ठीक है, कोई मसला नहीं है। अब दोनों के फॉर्म जो थे ना पाँच पाँच सौ रुपए के ही थे और आई थिंक दोनों के ही आसपास में ही लास्ट डेट था। मैं जिस दिन गया था उस दिन jamia का लास्ट डेट था, पर मैं एएमयू का फॉर्म फिल कर दिया, उस पैसे का jamia फिल नहीं किया। मैं सोचा बाद में काउंसलिंग करा लूंगा, लेकिन बाद में पता चला कि एएमयू का तो एग्जाम एग्जाम दे दिया अपन, सिलेक्शन भी हो गया एएमयू में, बट jamia की जब काउंसलिंग कराने की बारी आई तो हुआ ही नहीं काउंसलिंग। वाई? रीजन ये था कि भैया काउंसलिंग उन्हीं, वो लोग jamia में काउंसलिंग वही कर सकते हैं जो jamia का एप्लीकेशन फॉर्म पहले भरे हुए हों। ये गलती मुझसे हुई थी और तुम मत करना, सीधी बात है। ये गलती तुम भी करोगे मुझे पता है, और हर साल बहुत बच्चे करते हैं, पता नहीं jamia वाले ऐसा क्यों करते हैं। देखो एचबीटीयू है, कोई एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल करवाता है, जेईई मेन का स्कोर कार्ड लो, डायरेक्टली वहां पे जाओ और काउंसलिंग करो, खत्म बात। एकेटीयू भी यही करता है, जेईई मेन की स्कोर कार्ड से क्या करो, काउंसलिंग फॉर्म फिल करो और काउंसलिंग में बैठ जाओ। लेकिन ये jamia वाले ऐसे नहीं करते हैं, ये बोलते हैं कि पहले हम तीन महीना पहले फॉर्म निकालेंगे, आपका अभी जेईई मेन का रिजल्ट नहीं आया होगा उससे पहले ही हम फॉर्म निकालेंगे, अगर आपने फॉर्म भरा है तभी हम आपको काउंसलिंग के टाइम में बैठने देंगे, वरना नहीं बैठने देंगे। क्या ये मतलब है? तुम अपना पेपर करा ही नहीं रहे हो, फिर क्या मतलब है इतना पहले फॉर्म निकालने का, डायरेक्टली काउंसलिंग से लेना चाहिए। बट I don't know, तो ये गलती तुम मत करना। कहानी शेयर करने का बस एक यही आ, मोटो था। अब देखो एकेडमिक क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या चाहिए, ट्वेल्थ चाहिए, ऑफकोर्स ट्वेल्थ, ट्वेल्थ होना चाहिए, पीसीएम से होना चाहिए और पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए। तो एक बात अच्छी बात यह है कि पचहत्तर परसेंटाइल से अगर कम है तुम्हारा, अगर एनआईटी और आईआईटीज के लिए एलिजिबल नहीं हो तो आप jamia को भी टारगेट कर सकते हो, ठीक है, या फिर आपका डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग होना चाहिए तो भी काम बन जाएगा। अब एज वाला यहाँ पे मसला फंस जाता है कि आपकी एज जो है ना सत्रह साल से कम नहीं होना चाहिए। एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस को आप सत्रह साल से कम नहीं होने चाहिए, ध्यान रखना। और इसके लिए जेईई मेन आपको देना होगा। जेईई मेन दो हज़ार तेईस में अगर आप बैठे हैं तभी आप jamia के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। एडमिशन के लिए सबसे पहले आपको जेईई मेन का फॉर्म फिल करना होगा, जेईई मेन देना होगा, और जब jamia का एडमिशन फॉर्म आएगा तो एडमिशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ठीक है। और आपके रैंक लिस्ट, और आपके रैंक लिस्ट, आपका जो जेईई मेन का स्कोर है, आपकी जो परसेंटाइल है, इसके बेसिस पर आप, आपका मेरिट बनता है और इसी के बेसिस पर आपका एडमिशन होता है। यहाँ एडमिशन बहुत आसान है, मैं आपको करा दूं, मैं, मैं आपकी, आपकी पूरी मदद करूंगा, पूरा अच्छे से गाइड कर दूंगा जब इसका फॉर्म आएगा तब, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद से अगर jamia की फीस की बात किया जाए तो मात्र सोलह हज़ार एक सौ पचास रुपये है। सोलह हज़ार में बीटेक, एक साल की फीस जो है सोलह हज़ार है। सोचो इतने सस्ते में, इतने कम पैसे में तुम्हें बीटेक करा रहे हैं लोग, मतलब सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात ही कुछ और है, है ना।
मेरे यहाँ तो आठ हज़ार है फीस <laughs> सोचो सात हज़ार समथिंग, सात हज़ार आठ सौ साठ रुपये। अब बात करते हैं कि सर ठीक है, jamia में जाना है तो सबसे पहले जेईई मेन देंगे, एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे और उसके बाद काउंसलिंग के टाइम में जाके काउंसलिंग करा लेंगे। तो जेईई मेन के स्कोर से हमारा मेरिट बनेगा। तो एक बात बताइए सर, कितना परसेंटाइल हो कि मैं jamia में अपना सीट फिक्स समझूं? तो देखो कैटेगरी के हिसाब से मैंने अच्छे से बना दिया। देखो अगर आप नारी हैं तो सब पर भारी हैं, ठीक है, एकदम बढ़िया, यहाँ पे आपको रिजर्वेशन मिलेगा। लेकिन नारी जो है मुस्लिम होनी चाहिए, है ना, मुस्लिम वुमेन होना चाहिए। हालांकि ये लोग वुमेन लिखते हैं लेकिन मुझे नहीं पता क्यों लिखते हैं ना, मुस्लिम गर्ल लिखना चाहिए <laughs> बट फिर भी चलो ठीक है, jamia वालों का अपना हिसाब किताब। जनरल के लिए देखो, अगर तुम्हें कंप्यूटर साइंस चाहिए, सीधी बात है, मैं दो का कट ऑफ बता रहा हूँ, एक कंप्यूटर साइंस का और एक सिविल इंजीनियरिंग का। इन दो के कट ऑफ से तुम्हें आइडिया मिल जाएगा कि अगर तुम इस परसेंटाइल के बीच में लाई कर रहे हो तो jamia तुम्हारा फिक्स है। हालांकि लिमिटिंग है, इससे ज्यादा ही होना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि इससे थोड़ा बहुत, थोड़ा मोड़ा कम भी हो और तुम काउंसलिंग में बैठो तो तुम्हारा काम बन जाएगा। जनरल के लिए 96.23 और सिविल के लिए 90.7। अगर मुस्लिम जनरल है तो 96 और मुस्लिम और सिविल के लिए 89। बात समझ रहे हो? ओबीसी मुस्लिम है तो पंचानवे दशमलव छह में इसको कंप्यूटर साइंस आराम से मिल जाता है। ओबीसी मुस्लिम है तो अट्ठासी दशमलव पांच से ज्यादा होना चाहिए सिविल के लिए। अरे वीडियो पॉइंट ठीक है। और बात कर लेते हैं कि अगर लड़की मुस्लिम है और कंप्यूटर साइंस चाहिए तो पंचानवे परसेंटाइल से ज्यादा होना चाहिए, और अगर मुस्लिम गर्ल है और सिविल चाहिए तो छियासी पॉइंट नाइन परसेंटाइल पर भी काम बन गया था लास्ट टाइम। और अगर इंटरनल है तो कंप्यूटर साइंस के लिए पंचानवे दशमलव पांच परसेंटाइल चाहिए और jamia इंटरनल है तो सत्तासी दशमलव पांच पे, सत्तासी दशमलव छह पे सिविल मिल जाएगा, ठीक है। और पीडब्ल्यू वाले अगर एक परसेंटाइल भी है, जीरो परसेंटाइल भी है तो भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जा सकते हो। ऑफकोर्स आप लोगों के लिए ह्यूज चांस रहता है कि आपका काम हो जाए। ओके ओके, तो अब एक कट ऑफ की बात थी और देखना इसी के आसपास कट ऑफ रहेगी, इससे ज्यादा नहीं होने वाली है। अब अगर प्लेसमेंट की बात करें jamia का तो एवरेज प्लेसमेंट चौरास एट पॉइंट फोर लाख है, हाईएस्ट प्लेसमेंट पच्चीस लाख पर एनम का है। एनआईआरएफ रैंकिंग इसकी इंजीनियरिंग की छब्बीस है, बहुत सारे एनआईटी और आईआईटी का भी छब्बीस नहीं है, ध्यान रखना। और ओवरऑल यूनिवर्सिटी लेवल पर तीसरे नंबर में आता है, तो इंडिया का एक टॉप थ्री यूनिवर्सिटी में से एक है। और ओवरऑल कैटेगरी में, ओवरऑल कैटेगरी में ये तीसरे नंबर का इंस्टीट्यूट, तेरहवें नंबर का इंस्टीट्यूशन है, जो कि अपने आप में बड़ी बात है। और इससे ना नैक ने इसको ए प्लस प्लस का एक्रेडिटेशन दिया है, जो कि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज के पास नहीं है, ठीक है। और jamia का प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, खासकर कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक्स का, कोर में थोड़ा कम है बट फिर भी ठीक है। कंप्यूटर में 98% परसेंटाइल तक प्लेसमेंट हो जाता है, 98 या 100 भी कह सकते हो, चलो 90, 98, 95% तक आराम से प्लेसमेंट हो जाता है। तो प्लेसमेंट के लिए अगर दो ब्रांच में हो, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स, इवन इलेक्ट्रिकल में भी, तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। तो और चूंकि ये दिल्ली में है, ओखला में है, तो ऑलरेडी काफ़ी बढ़िया लोकेशन है, इसका बेनिफिट आपको मिलेगा ही मिलेगा। मेट्रो इसके ऊपर से गुजरती है। तो अगर jamia में आप एडमिशन लेने का मन बना रहे हो और आपको नहीं पता है कैसे एडमिशन होगा, तो आप हमसे सलाह ले सकते हो। योर संदीप भैया is always with you, so don't worry guys, I am here only for you. तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट अभी मैं पूरी सीरीज लेके आऊंगा, और भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो इससे बेटर हैं, कुछ इससे कम बेटर हैं, लेकिन वहां पे तुम्हें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि हम ऐसे कॉलेजों में भी जा सकते हैं। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।